Hello everyone, welcome back to GK24। आप सभी का स्वागत है आज के इस 10 min show में। आज हम देखो क्या बात करने वाले हैं। आज मैं आपके लिए बहुत सारी Tricks लेकर आया हूँ, Tricks टू लर्न, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन, और इसके अलावा कुछ ऐसी Tricks जो आपको दूसरी जितनी भी शॉर्ट फॉर्म्स हैं, जैसे कि अभी आपको वीडियो में बताऊंगा मैं, जहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको याद करने में काफ़ी प्रॉब्लम होती है बहुत टाइम से, और कई बार आप भूल भी जाते हो, तो अब जो है इस वीडियो को देखने के बाद आप नहीं भूलोगे। इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड करी है, और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी ना तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताना, मैं फिर इसका वीडियो का सेकंड पार्ट लेकर आऊँगा, जहाँ पे हम और ऑर्गेनाइजेशन और, और कुछ ऐसी चीज़ों को लेकर आएंगे जिसको आप Tricks के माध्यम से याद कर सको, ठीक है। तो फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आसियान की कंट्रीज, जितनी भी मेंबर कंट्रीज है उन सभी को याद करते हैं यहाँ पे Tricks की माद-, अ, मदद से। तो देखो सबसे पहले तो आसियान क्या है। आसियान एक ग्रुप है साउथ ईस्ट एशियन नेशन का, ठीक है। जैसे अगर आप वर्ल्ड का मैप देखोगे वहां पे जितनी भी कंट्रीज है जो साउथ ईस्ट एशियन नेशन है, ठीक है, वहां पे उनका एक ग्रुप है। और यहाँ पे अगर बात करें आसियान की फुल फॉर्म क्या है तो वो है association of south east Asian nation, ठीक है। आसियान का ये क्या है, एक तरीके से फुल फॉर्म है। The trick to remember ASEAN countries is, अब देखो अब बात करते हैं हम उस ट्रिक की जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, तो उसका नाम है बीपीएल, बीपीएल टीवी मिमिक्स, ठीक है। ये आपकी ट्रिक है। अगर जैसे ही अगर आपके मन में कोई भी, अ, आता है आसियान तो आपको याद रख लेना बीपीएल टीवी मिमिक्स, ठीक है। इससे आपको क्या हो जाएंगे, जितनी भी कंट्रीज है आसियान की मेंबर कंट्रीज वो आपको एक बार में याद आ जाएंगी, ठीक है। अब एक एक लेटर को हम डिकोड करते हैं और उसका क्या मतलब है वो जानते हैं। तो देखो सबसे पहले बी लेटर है, उसका मतलब है ब्रूने, ठीक है। तो बी से क्या हो गया, ब्रूने। इसके बाद आता है पी, विच का उसका मतलब है फिलीपींस। एल का मतलब होता है यहाँ पे लाओस, ठीक है। टी का मतलब होता है थाईलैंड। तो यहाँ पे हमने तीन जो कंप्लीट कर लिए बीपीएल। अब उसके बाद टीवी यानी कि थाईलैंड एंड then Vietnam, ठीक है। थाईलैंड और वियतनाम जो है यहाँ पे टीवी बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखो यहाँ पे मिमिक्स पे आते हैं तो एम का मतलब होता है यहाँ पे मलेशिया, ठीक है। आई का मतलब होता है यहाँ पे इंडोनेशिया, एम का मतलब होगा यहाँ पे म्यांमार, और सी का मतलब होगा यहाँ पे कंबोडिया, और सी एस का मतलब होगा यहाँ पे सिंगापुर, ठीक है। तो ये कुछ एक ट्रिक है जिसको आप फॉलो करके क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो आसियान की मेंबर कंट्रीज के नाम, ठीक है। कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि आपको पूछा जाता है कि कौन सी जो कंट्रीज हैं यहाँ पे मेंबर कंट्री नहीं है आसियान की, फिर आपके पास चार ऑप्शन होते हैं, तो उसमें से आपको बताना है कौन सी मेंबर कंट्री नहीं है या फिर कौन सी कंट्री है। तो इस टाइप से दो तीन क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से, इसलिए क्या करना है आपको बस ऐसे ट्रिक याद करनी है एंड then दो तीन बार रिवाइज करना है, और फिर आपको पता चल जाएगा कि वी से क्या मतलब है, एम से क्या मतलब है। जैसे यहाँ पे दो बार एम आया है तो अब आप कंफ्यूज हो सकते हो, लेकिन अगर आप इसको दो तीन बार पढ़ोगे ना तो आपको याद हो जाएगा कि एक, एक तो है मलेशिया और एक है यहाँ पे म्यांमार। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हो, don't worry, दो तीन बार पढ़ने से इसको इजीली याद किया जा सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखो जी सेवन कंट्रीज। अब जो है हम बात कर रहे हैं ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज की, तो यहाँ पे सबसे पहले हम जानेंगे जी सेवन कंट्रीज का मतलब क्या है, ठीक है। तो जी सेवन जो एक पॉलिटिकल फोरम है जो कि इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है ऑफ वर्ल्ड के सेवन लीडर्स की, ठीक है। ऐसी, ऐसी इकोनॉमी जो एडवांस इकोनॉमीज मानी जाती है। The seven countries that mark their presence in an informal group are Germany, France, Japan, USA, Italy, Canada and England, ठीक है। तो यहाँ पे अभी फिलहाल इंडिया नहीं है, बट वेट, अभी इंडिया भी आएगा कभी, इंडिया का भी टाइम आएगा और इंडिया भी इसके अंदर इंक्लूड होगा। तो यहाँ पे Germany, France, Japan, USA, Italy, Canada and England है। तो अगर इसकी बात करें ट्रिक की कि इसको ट्रिक से कैसे याद किया जा सकता है, तो इसकी ट्रिक है यहाँ पे जूस, ठीक है। जूस से आप क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो। जैसे कि सबसे पहले अगर बात करें, जे का मतलब होता है यहाँ पे जापान, ठीक है। यू का मतलब क्या होगा यहाँ पे, यूएसए, ठीक है। आई का मतलब क्या होगा यहाँ पे, आई का मतलब होगा इटली, ठीक है। और सी का मतलब क्या होगा यहाँ पे, ये होगा कनाडा। और ई का मतलब क्या होगा यहाँ पे, ई का मतलब होगा इंग्लैंड, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कितनी याद कर, कर ली यहाँ पे याद, आ, मतलब एक दो तीन चार और पांच हो गई। इसके अलावा देखो क्या बचता है, इंग्लैंड हो गई, कनाडा हो गई, इटली हो गई, यूएसए हो गई और यहाँ पे जापान हो गई, ठीक है। फ्रांस और जर्मनी, फ्रांस और जर्मनी जो है हमारी बच जाती है। तो आपको क्या रखना है, एक इसके आगे ऐड करना है, दैट इज जीएफ, ठीक है। तो जीएफ के साथ आपको पीना है जूस और आप क्या बन जाओगे, एक तरीके से जी जी सेवन कंट्रीज के मास्टर बन जाओगे। तो देखो जी से आप क्या कर सकते हो, जर्मनी, और एफ से क्या कर सकते हो आप, फ्रांस, ठीक है। तो जर्मनी, फ्रांस, उसके बाद Japan, USA, Italy, Canada and England, ठीक है। तो आई होप आपने भी जीएफ के साथ कभी ना कभी तो जूस पिया ही होगा, और अगर पिया है तो मतलब आपको जी सेवन कंट्रीज के नाम याद हो गए हैं, ठीक है। चलो फिर आगे चलें, चलो नेक्स्ट देखो सार्क कंट्रीज को अगर आपको याद करना है कि सार्क कंट्रीज में कौन-कौन सी मेंबर कंट्रीज हैं और उनको याद करने की ट्रिक है, तो वो भी बात करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं सार्क की फुल फॉर्म। तो सार्क की फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। ये का, ये किस लिए बनाई गई, सो दैट प्रमोट किया जा सके welfare of South Asian countries, ठीक है। जितनी भी साउथ एशियन कंट्रीज हैं उनको प्रमोट करने के लिए इस ऑर्गेनाइजेशन का गठन किया गया। कब किया गया गठन, तो ये है दिसंबर 1985 में। One of the famous tricks to remember SAARC countries is, जैसे कि जो कि मेरे लिए काम करती है वो मैं आपको बता रहा हूं, दैट इज एमबीबीएस पेन, ठीक है। मेरी एक फ्रेंड है वो एमबीबीएस करती है, मतलब कर रही है एक्चुअली, तो वो अपना ना बहुत टाइम पे बताती रहती है कि कैसे कैसे एमबीबीएस में एग्जाम होते ही रहते हैं, होते ही रहते हैं, और इस चीज़ का ना वो बहुत ज़्यादा अपना पेन शो करती है, रोना रोती रहती है, ठीक है, एक तरीके से अगर आपकी लैंग्वेज में बोलूँ तो, ठीक है, तो नॉर्मल लैंग्वेज में बोलूँ तो आई I mean mean, तो यहाँ पे एमबीबीएस।
पेन, यानी कि एमबीबीएस करने वालों को कितना पेन मिलता है ये आपको पता ही होगा, और ये सार्क की कंट्रीज से बेटर और कौन जान सकता है। तो अब जो है इसकी जितने भी लेटर्स हैं इसके अंदर उन सभी से हम डिकोड करते हैं सार्क की मेंबर कंट्रीज को। देखो सबसे पहले है एम, तो एम का मतलब हो जाएगा मालदीव्स, फिर इसके बाद आता है बी, बी का मतलब हो जाएगा बांग्लादेश, उसके बाद एक और बी जिसका मतलब हो जाएगा भूटान, उसके बाद एक है एस जिसका मतलब हो जाएगा श्रीलंका, फिर आता है पी यानी कि पाकिस्तान, ठीक है, और इसके बाद आता है ए अफगानिस्तान, आई से हो गया इंडिया और एन से हो गया नेपाल, ठीक है। तो एमबीबीएस पेन, ठीक है, एमबीबीएस पेन का मतलब सार्क की कंट्रीज, ठीक है। आई होप यहां तक चीजें क्लियर होंगी, एंड if yes तो चलो आगे बढ़ जाते हैं फिर। अब देखो बात करते हैं कैस्पियन सी बॉर्डरिंग कंट्रीज की, कैस्पियन सी बॉर्डरिंग कंट्रीज की। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये मैंने आपको पिक्चर में दिखाने के लिए कैस्पियन सी की पिक्चर लगा दी है। ये आप देखो यहाँ पे ये है कैस्पियन सी, और ये काफी बड़ी इनलैंड वाटर बॉडी है। मतलब कि आप देखो यहाँ पे ये जो आप बॉर्डर देख रहे हो ना, ये वाली, यहाँ तो ये रशिया से ढका हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप देखो ये यहाँ पे दूसरी कंट्रीज आ जाती है, अजरबैजान, ठीक है, और यहाँ पे आप देखो कजाकिस्तान से, फिर इधर से कवर्ड है। तो आप देख रहे हो एक तरीके से ये इनलैंड इनलैंड वाटर बॉडी और काफी बड़ी इनलैंड वाटर बॉडी है। और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सी कंट्री जो है सराउंड नहीं करती है या फिर करती है किसको, कैस्पियन सी को। तो हम क्या करते हैं, इसको याद कर लेते हैं और फिर हमें कभी डर लगने ही नहीं वाला कि कोई भी कंट्री पूछो। देखो यहाँ पे जो है पहले थोड़ा कैस्पियन सी के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देखो यहाँ लिखा है कैस्पियन सी जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट लेक है या फिर इनलैंड वाटर बॉडी है। रशिया जो है इसमें सराउंड करती है नॉर्थ से, कजाकिस्तान जो है नॉर्थ ईस्ट से, ईरान जो है साउथ से, अजरबैजान जो है साउथ वेस्ट से, तुर्कमेनिस्तान जो है साउथ ईस्ट से। तो ठीक है, आपने देखा कितनी सारी कंट्रीज जो है कैस्पियन सी को क्या करती है, एक तरीके से सराउंड करती है। तो इसी की वजह से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो इसीलिए अब क्या करते हैं हम इसको कंट्रीज जो इसके आसपास हैं, ठीक है, जिसके आसपास मंडरा रही हैं कंट्रीज, उन सभी को याद कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपकी ट्रिक है वो है तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। यहाँ पे जो है कैस्पियन सी आपको याद कराने के लिए एक तारीख दी जा रही है, ठीक है, और उस तारीख में छुपी है कैस्पियन सी की कंट्रीज, ठीक है। तो यहाँ पे देखो टी से मतलब क्या हो जाएगा, टी का मतलब हो जाएगा तुर्कमेनिस्तान, फिर आ जाता है ए, ए का मतलब हो जाता है अजरबैजान, और आर का मतलब हो जाएगा रशिया, आई का मतलब हो जाएगा ईरान, और के का मतलब हो जाएगा कजाकिस्तान, ठीक है। तो इस तरीके से आप बस तारीख देना एक, कि जैसे ही बोले कैस्पियन सी की कंट्रीज बताओ तो बोले आज नहीं, बस एक तारीख दे देता हूं उस दिन बताऊंगा, ठीक है। तो जैसे आप तारीख बोलोगे आपको याद आ जाएगा कि okay I have, I do know about the countries of Caspian Sea inland water body. चलो यहाँ पे आपने देख लिया ये मैप। अब आ जाते हैं बात हम किस पे, जितने भी नेबरिंग कंट्रीज है इंडिया की उस पे। अभी हमने एक सेशन भी लिया था जिसमें हमने नेबरिंग कंट्रीज की काफी सारे क्वेश्चंस को किया था सॉल्व, और वो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, चाहे आप कोई भी एग्जाम दो। सबसे पहला टॉपिक ही होता है कि India and its neighbouring country, कि आपको इंडिया और उसके आसपास के पड़ोसी देशों के बारे में थोड़ी थोड़ी नॉलेज तो होनी ही चाहिए। तो हमने भी एक सेशन कंडक्ट किया था जिसमें हमने इसी टाइप से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उसी के बारे में डिस्कस किया था। तो आपने अगर वो सेशन नहीं देखा है तो आप चैनल पर जाके उसको जरूर देख लेना, I recommend you, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो अब देखो यहाँ पे नेबरिंग कंट्रीज, उसमें भी मैंने हालांकि डिस्कस किया है, लेकिन चलो ठीक है, आज हम प्योरली इस चीज के बारे में बात कर रहे हैं जहां पे हम Tricks के बारे में बात कर रहे हैं। तो उसमें से एक ये भी ट्रिक है जो काफी अच्छी है। तो यहाँ पे ये ट्रिक बोलती है कि आप जो नेबरिंग कंट्रीज है उनको कैसे याद कर सकते हो। तो यहाँ पे नेबरिंग कंट्रीज को याद करने की ट्रिक है बचपन एमबीए। ठीक है, बचपन एमबीए, मतलब मेरा तो बचपन से ही सपना है कि मेरे को तो एमबीए ही करना है। आप ऐसे इसको याद रख सकते हो। अब देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज तो आपको ये याद रखनी है कि total seven different countries share the border with India. ठीक है, सात अलग अलग ऐसे देश हैं जो क्या करते हैं, इंडिया के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। कौन कौन से? Bangladesh, Nepal, Myanmar, Pakistan, Bhutan, China and Afghanistan. ठीक है, तो ये सारी की सारी कंट्रीज हैं। अब आते हैं इनको डिकोड करने पे। तो देखो सबसे पहले बा का मतलब होता है बांग्लादेश, फिर इसके बाद होता है च का मतलब चाइना, पा का मतलब होता है पाकिस्तान, और फिर एन का मतलब होता है नेपाल, एम का मतलब हो जाएगा म्यांमार, और फिर बी का मतलब हो जाएगा यहाँ पे भूटान, और फिर ए का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे अफगानिस्तान। आपको पता है अफगानिस्तान की केवल एक ही जो है हमारी यूनियन टेरिटरी यानी कि लद्दाख से ही केवल बॉर्डर शेयर करता है और किसी से नहीं करता, लेकिन फिर भी क्योंकि करता तो है ही, ठीक है, करीब 106 किलोमीटर की बॉर्डर जो है ये शेयर करता है इंडिया के साथ अफगानिस्तान। चलो अब एक काम करते हैं, जब इन सभी करंट कंट्रीज को देख लिया तो थोड़ी सी कैपिटल और करेंसी भी देख लेते हैं लगातार। देखो सबसे पहले बांग्लादेश की बात करें तो इसको आपको याद करने के बस एक ट्रिक है, ढाका टका ढाका टका ढाका टका, मतलब आप इसको ऐसे बोलोगे बार बार तो आपको याद हो जाएगी। ढाका जो है इसकी कैपिटल, टका जो है इसकी करेंसी। तो देखो यहाँ पे ढाका टका ढाका टका, ठीक है, समझ गए। चलो आगे देखो चाइना, चाइना के अंदर देखो दो करेंसी चलती है, एक तो युआन भी चलती है, एक देखो यहाँ पे कैपिटल की हो जाएगी बीजिंग और करेंसी की हो जाएगी रेनमिनबी एंड युआन। अब बात करते हैं, चलो ठीक है कर ही लेते हैं इसके बारे में भी बात। तो पाकिस्तान ठीक है, इस्लामाबाद और पाकिस्तानी रुपी, छोड़ो आगे चलते हैं। पाक यहाँ पे आगे बात करते हैं नेपाल की। यहाँ पे इसकी कैपिटल है काठमांडू और रुपी जो है नेपालीज रुपी जो यहाँ पे करेंसी चलती है। म्यांमार जिसका है नाइपिदो और इसकी जो है करेंसी नॉट खात, I think ख्यात है, ठीक है, ओके। और यहाँ पे जो आपको पता ही है कि म्यांमार को क्या बोला जाता था पहले के टाइम पे, बर्मा। चलो आगे देखो भूटान, भूटान में है टिम्पू इसकी कैपिटल और नगुल ट्रम, I don't know इसका प्रोनाउंसिएशन सही है या नहीं, लेकिन नगुल ट्रम मैं बोलता हूँ इसको याद रखने के लिए, आप भी वो बोल सकते हो। तो भूटान की क्या हो गई करेंसी, नगुल ट्रम, ठीक है। अफगानिस्तान बिल्कुल कबूल है, यानी कबूल कैपिटल, एंड then अफगानी जो है इसकी करेंसी हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। यहाँ तक हो ही गई होंगी चीजें आपको याद, I am pretty much sure. तो बचपन से एमबीए करने का सपना है तो मतलब इंडिया की पड़ोसी देशों के बारे में आप मुझे बता रहे हो। यहाँ पे बात कर लेते हैं जी ट्वेंटी कंट्रीज की, ठीक है। अब देखो जी ट्वेंटी कंट्रीज जो है ना, यहाँ पे भी मैंने कोशिश की है कि आपके लिए इजी से इजी जो है ट्रिक लेकर आया जाए। तो यहाँ पे देखो, one of the easiest ways to remember G twenty countries the following mnemonics, ठीक है, ठीक है, ये सब बताने की जरूरत नहीं है, मैं काफी हूँ इसको बताने के लिए। देखो यहाँ पे जो आपकी ट्रिक है सीधा उस पर आते हैं। गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, मतलब आप में से कोई आके मुझे ये बता रहा है कि सीता ना अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, मतलब सही है यार, दो दो जनों मतलब जगह पे यहाँ पे इनको सिलेक्शन मिल गया है एफसीआई। जरूर इन्होंने GK24 की क्लासेस देखी होंगी, मुझे ऐसा लग रहा है। चलो एनीवे यहाँ पे देखो आ, बात करते हैं गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, तो केवल यहाँ तक आपकी ट्रिक हो जाएगी मई तक। तो देखो सबसे पहले जी का मतलब जर्मनी, यू का मतलब रशिया, सॉरी यूएसए, आर का मतलब रशिया, यू का मतलब यू यूके, जे का मतलब जापान, आई का मतलब इटली, एस का मतलब सऊदी अरेबिया, आई का मतलब इंडोनेशिया, टी का मतलब Turkey, A Argentina, A Australia, B Brazil, S South Africa, South Korea, C Canada, F France, C China, I India, M Mexico और ई यूरोपियन यूनियन। ठीक है, वैसे तो ये थोड़ा सा मुश्किल है कि आप जी ट्वेंटी की जो ट्वेंटी कंट्रीज है आप उसको वैसे याद कर सको, लेकिन ये जो ट्रिक है, ठीक है, गुरु जी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, तो अगर आप इस ट्रिक के माध्यम से याद करोगे ना तो काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी। ऑल्दो फिर भी आपको मतलब कुछ टाइम के बाद इसको रिवाइज करना पड़ेगा आपको बार बार, सो that आपके दिमाग में बैठ जाए। लेकिन एक बार आपके दिमाग में ये ट्रिक बैठ गई ना, फिर तो आप इन कंट्रीज को कभी भी दोबारा भूलने नहीं वाले, ठीक है। अब आ जाते हैं मुगल रूलर्स पे। चलिए भाई साहब अभी ऑर्गेनाइजेशन खत्म करते हैं। देखो मेरे को ना ये भी पता है कि आप जैसे students को ना ये चीज़ भी बहुत परेशान करती है कि मुगल रूलर्स जो है कौन पहले था, कभी बाबर आ जाता है, कभी आ-, आजम आ जाता है, पता नहीं कौन कौन से आ जाते हैं, तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर कभी भी याद नहीं रहता, नाम सभी के याद रह जाते हैं लेकिन ये नहीं पता कौन किसके बाद आता है। तो बिल्कुल इसी को मैंने आपको, अ, जो है, अ, यहाँ पे क्या किया है, इसका समाधान लाने के लिए आपके लिए एक ट्रिक लेकर आया हूँ, that is भाज साहब। ऐसे बोलते हैं ना हम, भाई साहब, ठीक है। एक मिनट, भाई साहब, ठीक है। हम बोलते हैं भाई साहब, लेकिन आपको यहाँ पे बोलना है भाज साहब, ठीक है। बस इतना डिफरेंस है यहाँ पे क्रिएट करना है आपको। एक बार मुझे इरेज करने दो बाकी की फालतू चीजों को, इसको भी अच्छे से लिखते हैं, भाज साहब, ठीक है। भाज साहब आपको याद रखना है for the chronological order of Mughal rulers, ठीक है। जिसमें सबसे पहले क्या होता है, बाबर, एच का मतलब हो जाएगा यहाँ पे हुमायूं, ए का मतलब हो जाएगा अकबर, जे का मतलब हो जाएगा जहांगीर, एस का मतलब हो जाएगा शाहजहां, ठीक है, ए का मतलब हो जाएगा औरंगजेब और बी का मतलब हो जाएगा यहाँ पे बहादुर शाह जाफर। अब देखो thank you बोलना है ना आपको, मुझे पता है आपके दिल से ना बहुत सारा thank you निकल रहा होगा, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, I don't mind, ठीक है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बोल देना thank you जो भी आपको बोलना है। तो I know कि काफ़ी सारी चीज़ें जो है आपको प्रॉब्लमेटिक होती हैं, लेकिन आज की जो वीडियो है ये आपको काफ़ी हेल्पफुल लग रही होगी। चलो अब बात करते हैं हम शेड्यूल्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। हमारे जो है, अ, कितने शेड्यूल हैं टोटल, बारह शेड्यूल है। अब इनको जो है बारह शेड्यूल को याद करने में कभी-कभी थोड़ा सा ओवरवेलम जो चीज़ें हैं हो जाती हैं, लेकिन don't worry क्योंकि मैं हूं ना, GK24 है ना आपके लिए, तो GK24 पे ही आपको ऐसी चीज़ें मिलती हैं, तो इसीलिए मैं बोलता हूं आपको बार-बार से सब्सक्राइब करके से जुड़ जाओ, आपका ही फायदा है। देखो यहाँ पे twelve schedules of Indian constitution are T से टेरिटरी, जो कि हम फर्स्ट वाले शेड्यूल में बात करते हैं union and its territory. Second जो है उसके अंदर हम बात करते हैं यहाँ पे सिटीजनशिप की, जिसको एमोल्यूमेंट्स भी कहते हैं। थर्ड जो है उसमें हम बात करते हैं एफॉर्मेशन इन ऑथ की, राज्यसभा फोर्थ में, फिफ्थ में शेड्यूल एरियाज, सिक्स्थ में जो है other schedule areas, federal provision जो है सेवेंथ में, एट्थ में ऑफिशियल लैंग्वेज की बात की जाती है, नाइन्थ में लैंड रिफॉर्म्स, टेंथ में डिफेक्शन जो कि एंटी डिफेक्शन लॉ जिसको कहा जाता है, इसके बाद इलेवेंथ में पंचायत और ट्वेल्थ में म्यूनिसिपैलिटीज, ठीक है। तो इन सभी को याद करने की एक ट्रिक है, that is tears of old PM, ठीक है। ये तो आपने सुन भी रखी होगी जहां तक मुझे पता है, क्योंकि ये तो काफी पुरानी है, टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम, ठीक है। अगर जिसको नहीं पता तो उसको याद कर लेनी है। देखो यहाँ पे टीयर, अगर आप इसको डिकोड करोगे ना तो ये देखो सारे के सारे जो है लेटर्स वही हैं जो हमें अभी हमने क्या करके टीयर्स ऑफ ओल्ड पीएम है। तो आप इससे क्या कर सकते हो, आप याद कर सकते हो शेड्यूल्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, ठीक है। तो इसको डिकोड आप खुद कर लेना, ये बहुत ही ईजी है, अब डिकोड करना तो क्या सिखाऊं। Okay, finally we come to the end of this session and मिलते हैं जल्द अगली वीडियो में, लेकिन उसके लिए आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये कमेंट करके बताना होगा कि आपके लिए यूज़फुल रही या नहीं रही, क्योंकि मुझे तो पता ही नहीं पड़ेगा अगर आप नहीं बताओगे तो। तो वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है, और कमेंट करके बता देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि मुझे समझ में आ जाए कि नहीं नहीं आपने वाकई इसको वीडियो को लाइक किया है, तो फिर मैं एक और पार्ट लेकर आऊँगा इसका। अब अगर आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो तो GK24 एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि यहाँ पे आपको MCQ, previous year question, study material और बहुत सारा करंट अफेयर मिलता है अपडेटेड ऑन डेली बेसिस, ठीक है। अब इतनी सारी चीज़ें मिल रही हैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट, तो why not to download it. इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां जाके इसको अच्छे से, मतलब अच्छे से तो क्या ही होता है, एक बार क्लिक करके डाउनलोड करो और ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो, अच्छे से यूज़ करो, हाँ याद आ गया, ठीक है। तो चलो फिर मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Till then stay happy and keep learning. This is me Nadeem signing off.